दोस्तों स्वागत है आप लोग का नियूज आप देडे में मेरा नाम है राजिस रंजन और रोज के तरह आज भी आया है आप लोग लिक्तम जिब बर्दस्त नूज लेके दोस्तों तो पहले हेडलाइन देखते हैं क्या है इंकम टेक्स की छुट की लिमिट बढ़कर होगी पांच लाक क्या होगी पांच लाक और कब होगी इसके बारे में डीटेल्स पर जानेंगे और ये खुसकबरी कब से मिलने वाली है मिले की की नहीं और दूसरा है ओपियस के बारे में गोल्ड पेंशन इसके पूरानी पेंशन योजना के बारे में जानेंगे एक निताजी है हमारे उनने क्या बयान दिया है इस पर ठीक से जानेंगे और आपका राय भी आप बता सकते हैं कमेंड बॉक्स और एक मुबाइल फॉन लेके आय आपन ने खुसखवरी दिया है कपसे होगा तो दोस्तों अभी तक जो है टेक्सेबल इंकम धाई लाग से उपर अगर आपका इंकम है सलाना तो उसके आपको टेक्स देना होता है अगर आपको 5 लाग तक टेक्स बजाना है तो सेक्शन 87A के तहत छूट दी गई है इसमें थोड़ा सा पेच है जो की सब को नहीं मिल पाता है तो 250 लाग तक तो मिल जाता है और 250 लाग के बाद से आपको इंकम टेक्स मेरी माम पेगरना पड़ता है गर 5 लाग के बीच पे आते हैं तो अभी तो यह है लेकिन इसे बढ़ा के 5 लाग किया जाना बहले से मांग भी है और इस पे सरकार का वयान भी आया है कि इसे किया जा सकता है, इस बार जो बजट पेस होगा, एक फरबड़ी को दिरवला सतारमन बजट पेस करेगी, इसमें आपको धाई लाग से पंच लाग रुपए किया जा सकता है, तो दोस्तों ये खुसकबरी है, जो लोग आईगर के लिमीट के अंदर आते हैं और जो डाही लाग से उपर इनकी इंकम है, तो उनके लिए ये अच्छा खुसकबरी भी हो सकता है, तो आप इंतजार कीज़े एक फरबड़ी तक का, एक फरबड़ी दोज़ार तेवीश का होगा एलान, आप देख सकते हैं कि इसमें क्लियर लि सकता है कि आपको पांच लाग तक के इंकम पर टेक्स ना देना पड़े सरकार को, और आप टेक्स फरी होके और ऐसे मितलब आप अगर चाहे तो रिटर्न भी फाइल ना करें, वैसे तो मेरा एक सलाह होगा कि जो टेक्सेवल इंकम के अंदर नहीं भी आते हैं, वो भी बताऊंगा, आगे है OPS, और पेंसन स्कीम, पुरानी पेंसन योजना, इस नेता का बड़ा वियान, भूत को मत जगाईए वरनक कुछ नहीं बचेगा, तो ये कौन है नेता जी, इनके बारे में जानते हैं, सुसिल मोदी हैं ये, सरकारी करमचारी के तरफ से लगातार पु इतना आगे बढ़ पाते हैं, भविसी की पीड़ी पर बोज डालना बहुत गलर, सुसिल मोदी ने कहा है कि भविसी की आने वाले पीड़ी पर बोज डालना गलत है, पेंसन से बोज डलता है, तो कही ना कहीं ये बात सही है, पर उन करमचारीयों का क्या जो जिंदगी भर स सरकार को इस पर ढंक से सोचना चाहिए, और मुझे लगता है कि सरकारी ही क्यों, प्राइबेट जो कगाम करते हैं, उनके लिए भी पेंसन की प्रवस्ता बनी चाहिए, उनके लिए भी एक अच्छा स्कीम बनाया जाना चाहिए, है पर उतना एफेक्टिव नहीं है, इस साल बहाल हुई प्रवस्ता, तो देख सकते हैं कि कॉंग्रेस ने 36 गड़ राजस्थान में पुरानी प्रवस्ता बहाल कर दिये, वह ही माचल परदेश में से लागो करने का वादा किया गया है, पंजाब में भी यह प्रवस्ता बहाल हो गई है, और जार्खन में भी दोस्तों नहीं डालना चाहिए, तो आप लोगों का मानना इस पर कमेंट में बताईएगा, पुरानी प्रवस्ता योजना को बहाल किया जाना चाहिए या नहीं, तो बढ़ते हैं आगे इस पर देखते हैं क्या होता है, क्योंकि जो बीजेपी सासित राज्जी हैं, वो तो इनके बा इस पर देखने में बहुत सुन्दर है, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्या-क्या है, और कौन सा मॉडल हैगी, यह वीवो का है Y35M, अब इसका इसमें क्या-क्या आपको सुविधा मिलेगा, तो सबसे पहले इसका साड़े-छे-इंच का बड़ा IPS डिस्पले मिलेगा दोस्तों, और उस पिक्सल की बात करें तो 720-1600 पिक्सल के HD-Plus होगा, तो यह भी काफी अच्छा होगा, इनका इसमें आपको काफी clear image मिलेगा दिखने में, और Android 13 OS पर चलेगा, तो यह लेटेस्ट है दोस्तों, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वहीं बात करेंगे, तो इ दोस्तों, इसमें 18 बाट का आपको चार्जिंग का फास्ट चार्जिंग मिलेगा, जो कि उतना पास्ट नहीं है, पहुंच जारे मेंज की बैटरी ठीक्टाग है, और 256 GB तक स्टोरेज मिलेगा, तो यह काफी अच्छा है, 8 GB और 256 GB का स्टोरेज है, यह काफी अच्छा मन तो के हिसाब से यह कैमरा अच्छा हैंगा, तो तोटल अगर इसका बात किया जाया है, तो यहां पे दिया गया है, और इसकी प्राइजिंग की बात करें, तो आप जो इसका 4 GB, 128 GB वाला वेरियंट है, उसका किमत 17000 के करीब करीब है, और 6 GB, 128 GB वाला जो है, उसका 20,000, तो आप जो अन से वेरियंट में चाहें, वो ले सकते हैं, इसको इसके इंसाट भी कर सकते हैं, ज्यादा जानकारी के लिए, तो दोस्तो बढ़ते हैं आगे, अगर अगर यह फान अच्छा लगता हो, तो आप मुझे मैसेज जरूर कीजिएगा, आप कोई नियूस पसंद आता और आखिर में दोस्तो रोहित सर्मा का कप्तानी चहिनने वाला है, ऐसा कहा जा रहा है मीडिया रिपोर्ट में, तो इसके अगर विसिसी और इनका कप यह निगता है क्यादर सन् काफी खराप रहा है, वो अन डिकेट में, जब से कप्तानी भी कप्तानी आया तब से, तो इ इसमें पहला दावेदार जो है सोरीकुमार यादव है, दूसरा बिराट कोहली को फिर से बताया जा रहाएगी, बिराट कोहली भी दावेदार हो सकते हैं, और तीसरा है हर्दिक पांडिया दूस्तों, तो आप लोग को इनमें तीनों में कौन सा पसंद है आप बताईए, मु और मैं पांडिया का इसलिए बात नहीं कर रहा हो दोस्तों कि ये बॉली बॉलर और रंडर है, तो इनका क्या ये चोटिल रहते हैं काफी, जब ये चोटिल रहते हैं तो टीम में कप्तान नहीं खेलेंगे तो वो भी ठीक है, तो सुरीकुमार यादव मेरा बेस्ट आपस ह और ये ब्यबदफ्त खेला रही है दोस्तों इनको ये समय मिलना ही चाहिए, तो आपका क्या रहा है इस बारे में जरूर कमेंड बॉक्स में मताईए, दोस्तों मिलते हैं कल की वीडियो में, नमस्कार, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजे दोस्तो और फेस्बूक पे देख रहा है तो फॉलो का बटन दवाईए, मिलते हैं कल की वीडियो में, नमस्कार